अभी हाल फिलहाल के आप घटना देखे होंगे जिसमें Bihar सरकार के द्वारा जो आरक्षण लाया गया था 50 परसेंट से बढ़ा के पैंसठ प्रतिशत किया था, इसको Patna High Court ने रद्द कर दिया। तो क्या है ये मामला, पूरे मामले को अच्छे तरीका से समझेंगे। यदि आप स्टूडेंट हैं तो आपके लिए ये एक हम सीरीज स्टार्ट किए हैं, डेली 20 मिनट का एक सीरीज स्टार्ट किए हैं और ये एक स्टूडेंट डीएनए के नाम से सीरीज स्टार्ट किए हैं ना, डेली न्यूज एनालाइज। और काफ़ी अच्छा अच्छा जो है हम कंटेंट पर यहाँ पर जो है अच्छे तरीका से हम डिस्कशन करने वाले हैं। और जब भी आप वीडियो देखेंगे इस पूरे वीडियो को तो इसमें आपको पॉलिटी का बहुत सारा टॉपिक आपको एकदम ऑब्जेक्टिव लेवल का समझ में आएगा। साथ में आपको ऐतिहासिक घटनाएं जो हैं उससे रिलेटेड इसमें पॉइंट रहने वाले हैं। तो इन सभी टॉपिकों को काफ़ी बेहतर तरीका से आप इसमें समझेंगे, ठीक है। यानी कि शुरुआत करते हैं तो इसमें हम लोग जो समझने के लिए इसको हम पार्ट बाय पार्ट बांट दिए, इसको आप आसानी से समझ सकते हैं। तो Bihar में आरक्षण क्यों हुआ रद्द, तो समझेंगे कि आखिर इसमें चर्चा का विषय क्या है, क्यों ये चर्चा का विषय इतना बना हुआ है। और यदि आप स्टूडेंट हैं तो आपके लिए ऐतिहासिक घटना है ना, इसमें जो हुआ था जब से आरक्षण शुरू हुआ था और अभी तक जो आरक्षण का स्थिति है, है ना, यहाँ तक पहुंचने में ये कौन-कौन ऐतिहासिक घटनाओं से होकर गुजरा, तो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। और संवैधानिक प्रावधान क्या है, इसको अगर हम पॉलिटी के अनुसार देखेंगे तो संविधान में देखेंगे तो संविधान में आरक्षण से रिलेटेड कहाँ इसका व्यवस्था किया गया है, तो आप स्टूडेंट हैं तो आपके लिए इंपॉर्टेंट बहुत होने वाला अच्छा पॉइंट है। विवाद की कारण क्या है ये, ठीक है, इसमें हम सब लोग सम, समझेंगे कि Bihar और अदर स्टेट को यदि कंपेयर किया जाए तो इसमें आरक्षण किसमें बढ़िया है और क्या Bihar के अलावा कोई दूसरे स्टेट भी है क्या जिसमें पैंसठ परसेंट से ज़्यादा का आरक्षण चलता है, केवल Bihar वाला ही रद्द क्यों किया गया है ना। क्या सुप्रीम कोर्ट में सरकार अब जाने को कह रही है तो क्या सच में जो है ये पैंसठ प्रतिशत आरक्षण वाला मामला Bihar को मिल जाएगा, और मिलेगा तो क्या बेनिफिट होगा Bihar सरकार को, इसके अलावा और क्या करना चाहिए, इन सभी मुद्दों पर चर्चा होगा। 20 मिनट में अंदर अच्छा पॉइंट को हम लोग समझेंगे। निष्कर्ष क्या हो सकता है, आरक्षण की आवश्यकता अपने Bihar को क्यों है, Bihar के क्यों, अदर स्टेट को भी क्यों है, तो काफी अच्छे से समझेंगे हम लोग, ठीक है। देखो भाई, चर्चा का विषय इसका यहां से शुरू होता है कि ये 9 नवंबर 2023 को Bihar सरकार जो है एक आरक्षण बिल पेश करती है विधानसभा में और वो बिल पारित भी हो जाता है। उस समय राज्यपाल थे राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर, उनके द्वारा इसकी मंजूरी भी मिल जाती है, मजदूरी लिखा है, मजबूरी लिखा है, मंजूरी है ना, मंजूरी भी इसको मिल जाता है, ठीक है, और ये लागू हो जाता है। मतलब आरक्षण का जो दायरा है वो 50 परसेंट से बढ़ाकर पैंसठ प्रतिशत कर दिया गया। इसका व्यवस्था कुछ इस तरह से किया गया था कि ईबीसी को 18 प्रतिशत से बढ़ाकर जो है 25 प्रतिशत कर दिया गया। अभी बहुत बेहतरीन तरीका सभी समझने समझने वाले हैं, ठीक है, आरक्षण को काफी एकदम डीपली समझेंगे अभी।
इसके बाद एससी के लिए 16 से बढ़ाकर 20 कर दिया गया, ओबीसी के लिए 12 से बढ़ाकर 18 कर दिया गया, एसटी के लिए 1 से बढ़ाकर 2 प्रतिशत कर दिया गया। इस तरह से कुल आरक्षण की व्यवस्था पहले आपका जो है उनचास दशमलव फाइव परसेंट था, है ना, मंडल आयोग के अनुसार लगभग 50 परसेंट, लेकिन जो है अभी के व्यवस्था के अनुसार पैंसठ परसेंट हो गया। यदि इसमें हम ईडब्ल्यूएस को भी काउंट कर देते हैं टेन परसेंट को, तो ये बन जाता है आपका सेवेंटी फाइव परसेंट। ठीक है, मतलब कुल मिला के Bihar में आरक्षण जो है पचहत्तर प्रतिशत का प्रावधान था। समझते हैं इसको, जैसे सौ लोग, अब ये जो आरक्षण की व्यवस्था किया गया था ये सन जो आपका उच्च शिक्षा संस्थान है उसमें आरक्षण की व्यवस्था किया गया था और सरकारी जो नौकरियां हैं उसमें आरक्षण की व्यवस्था किया गया था। मतलब आप ध्यान दीजिएगा कहानी इसका क्या है, यदि हम इसमें 75 प्रतिशत बाहर कर देते हैं तो बाकी कितना परसेंट बचा, 25 प्रतिशत। अब ये जो 25 प्रतिशत बचा इस पर है ना जनरल फाइट करेगा, जनरल है ना, अनरिजर्व कैटेगरी जो आपका आरक्षण के दायरे में नहीं आता वो फाइट करेगा। अब ये ध्यान दीजिएगा, अब ये जो 25 परसेंट है केवल जो है अनरिजर्व कैटेगरी के लिए नहीं है, इस 25 परसेंट में पचहत्तर प्रतिशत वाला भी घुसेगा, है ना। मतलब इस जो पचहत्तर प्रतिशत में जो जो है EBC, SC, OBC, ST, EWS, ये सब जो है इसमें भी अपना दावेदारी जो है आ, जो है करेगा कि भाई इसमें से भी अगर मेरा मार्क्स जनरल कैटेगरी के अनुसार आ जाता है तो हम इसमें से भी सीट को घसका सकते हैं। अपना सीट में तो सेफ जोन में है ही, उधर तो ले ही सकता है, अपने सीट में लग ही सकता है, इसमें से भी ले सकता है ना। मतलब जनरल वाले को काफी इसमें कष्ट होने वाला था, है ना, बढ़िया। तो यहाँ पर इस तरह से व्यवस्था किया गया था, लेकिन इसको जो है अमान्य घोषित कर दिया गया था कि बोला बोला गया था कि नहीं, सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार जो है यह आरक्षण 50 परसेंट से ज्यादा नहीं होना चाहिए। ठीक है, आगे हम लोग समझेंगे कि कौन कौन स्टेट स्टेट में जो है 50 परसेंट से ज्यादा आरक्षण है भी। तो ये इसका विवाद यहाँ से कहानी इसकी शुरुआत हुआ था। इसके बाद जो है हाई कोर्ट ने इस मुकदमा दायर किया गया था और उसके बाद जो है इसको हाई कोर्ट ने जो है निरस्त कर दिया। अब सरकार बोल रही कि भाई अब हम जाएंगे सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। चलो भाई ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब आप समझिए कि आप स्टूडेंट हैं तो आपके लिए इसमें क्या पॉइंट बनेगा। सबसे पहले आप समझो कि आरक्षण के ऐतिहासिक घटनाएं क्या थी, कहां से शुरुआत होती है, क्या इसके कहानी बनती है, कैसे कैसे आरक्षण जो है इस मोड़ पे आ गया कि अभी जो है आपका सरकारी संस्थानों में और ये उसके बाद उच्च शिक्षा संस्थानों में और सरकारी नौकरियों में जो है आरक्षण की व्यवस्था पहुंचा। कहां से शुरुआत हुआ था, कैसे, सब कुछ यहाँ पर हम चर्चा करने वाले हैं। देखो, अगर हम Bihar की बात करेंगे तो Bihar में 1978 में 1978 में कर्पूरी ठाकुर ने जो है आरक्षण की व्यवस्था लाया था। उनके अनुसार जो है वो कहते कि भाई जो सरकारी नौकरी में वैसे लोगों को थोड़ा सा छूट दिया जाए जो काफी पिछड़े हुए हैं, तो उनके लिए 26 प्रतिशत आरक्षण की व्यवस्था इसमें लाया गया था। ठीक है, भीमराव अंबेडकर भी जो है आरक्षण के जो है थोड़ा सा विरोधी नहीं थे, सपोर्टर भी थे, लेकिन साथ में वो विकास पर भी ध्यान देने के बारे में कह रहे थे, ठीक है। उन्होंने कहा था कि जो भाई अनुसूचित जातियां हैं जिनको उन्नति में थोड़ा सा हेल्प चाहिए, तो सरकारी नौकरी, शिक्षा के क्षेत्र हो गया, इनमें थोड़ा सा उनको कुछ बेहतर जो है छूट मिलना चाहिए। तो इसके लिए 1942 में जो है इन्होंने जो है मांग किया था। तो शुरुआत 1978 में। अब इसका शुरुआत देखिए क्या, ये सब Bihar का था और ये भीमराव अंबेडकर दो मुख्य थे, तो इनके बारे में हम स्टार्टिंग में लिख दिए। अब आप ध्यान दीजिएगा, इसका शुरुआत होती है आपका अठारह में। जाति आधारित जनगणना के लिए अठारह में जो है हंटर आयोग की स्थापना किया गया था, ठीक है। हंटर आयोग के अनुसार ही वहीं से जो है यहाँ पर आरक्षण का जो है जो है नींव रखा गया। उस समय साथ में ज्योतिबा फूले भी साथ में थी, उनके अनुसार से जो है जाति आधारित जनगणना की मांग उसी समय से शुरू हुआ था, ठीक है। उसके बाद अठारह के बाद अठारह में आते हैं आप, तो सरवन कोर, ये फरवन कोर लिखा गया, सरवन कोर के जो रियासतें थे उस समय जो राजा महाराजा थे वो क्या करते थे कि विदेशियों को अपने पास ज़्यादा संख्या में भर्ती करते थे सरकारी नौकरियों में, और बाकी लोगों को जो है ज़्यादा प्रेफरेंस नहीं देते थे। तो उस समय जो है आरक्षण की पहली बार जो है मांग किया गया था उन अठारह सौ इक्यानवे में। जाति आधारित तो बेरासी में और इक्यानवे में पहली बार इसकी मांग किया गया था, ठीक है। उसके बाद इसी तरह से कहानी आगे बढ़ता है। 1901 में जो है साहू महाराज, जो कि आपका ये मराठा साम्राज्य से जुड़े हुए थे, तो साहू महाराज ने बोला कि ठीक है भाई ये काम करते हैं, हम जो है 50% आरक्षण की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले बार 50% आरक्षण की शुरुआत करते हैं साहू महाराज। इसी तरह से कहानी आगे बढ़ता है और 1908 में कहानी पहुंचता है। 1908 में अंग्रेजों ने पहली बार जाति आधारित जो है आरक्षण जो है आ, का प्रारंभ किया। स्टार्टिंग में हंटर आयोग द्वारा शुरुआत तो किया गया था, लेकिन उतना बढ़िया से वो लागू नहीं किया गया था। 1908 में जो है इसको जाति आधारित जन जो है आरक्षण जो है शुरू किया गया था, ठीक है, क्लियर है। उसके बाद 9 और 19 में, 1909 और 1919 में भारत सरकार अधिनियम के अनुसार जो है एक कम्युन कम्युनल कम्युनम लिखा है, कम्युनल कम्युनल है ना, एक कम्युनल है ना अवार्ड की शुरुआत किया गया था आरक्षण के लिए, कम्युनल अवार्ड की शुरुआत किया गया था उस समय, ठीक है। और ये उसके बाद इसी तरह से कहानी आगे बढ़ता। 1921 में जो है जाति आधारित जब जनगणना के अनुसार जो है आरक्षण की व्यवस्था किया गया तो गैर ब्राह्मण जो थे उनको 44% आरक्षण दिया गया। उसी तरह से जो ब्राह्मण थे उनको 16% आरक्षण दिया, मुसलमानों को 16% भी मिला, ईसाइयों को 16% मिला, अनुसूचित जातियों को 8% मिला। तो ये कुछ ऐतिहासिक घटनाएं थी। आगे बढ़ते 21 के बाद आगे घटना क्या बनता है, 1946 में जब कैबिनेट मिशन आया तो उस समय भी आरक्षण की व्यवस्था हुआ था। उस समय बोला था कि भाई जिसका जितना संख्या है उसके अनुसार जो है सीट का बंटवारा होगा चुनाव में, है ना। तो अनुपातिक प्रतिनिधित्व की व्यवस्था 1946 में कैबिनेट मिशन के अनुसार किया गया था, तो ये भी एक तरह का जो है आरक्षण ही था, ठीक है। लेकिन मेन आप देखिए, जब हमारा देश आजाद, ये सब जो है आजादी से पहले की घटनाएं थी। जब हमारे देश आजाद हुआ तो उन्नीस सौ तिरपन में आयोग बनाया गया, है ना, उसका नाम था, उस आयोग का नाम था कालेकर, है ना, कालेकर आयोग। इनको कहा गया कि भाई आप ये जांचिए कि हमारे देश में सामाजिक रूप से और शैक्षिक रूप से कितने लोग पिछड़े हैं, क्या उनको आरक्षण की व्यवस्था किस तरह से होना चाहिए, आप थोड़ा सा इस पर जांच पड़ताल करिए और अपना रिपोर्ट दीजिए। तो कालेकर आयोग द्वारा जो है इसका रिपोर्ट दिया गया, लेकिन काफ़ी हद तक वो लागू नहीं होगा। सरकार जो उसमें बात कहा गया था, सरकार उसको काफ़ी हद तक लागू नहीं किया। फिर उसके बाद जो है वो ये कालेकर आयोग वाला फिर ये विवादों में घिर गया, बहुत लोग इसको नहीं माने। फिर उन्नीस सौ उनासी में, उन्नीस सौ उनासी में जो है सामाजिक और शैक्षिक के रूप से जो पिछड़ा के लिए एक आयोग बनाया गया, उसका नाम रखा गया मंडल आयोग। इसी आयोग के अनुसार जो है ना अभी हमारे देश में जो है आरक्षण व्यवस्था को लागू किया गया, मंडल आयोग, इसकी स्थापना किया गया, ठीक है। मंडल आयोग ने 1980 में अपना रिपोर्ट भी आ, आ, दे दिया और नब्बे इक्यानवे में इनकी सिफारिशों को लागू कर दिया गया। और उसी समय पहली बार जो है ओबीसी को जो है छूट की व्यवस्था 27% जो आप देखते हैं उसकी व्यवस्था किया गया, ठीक है। लेकिन जैसी ओबीसी की व्यवस्था किया गया, बाकी अन्य जो है कास्ट की व्यवस्था किया गया छूट का, तो बाकी ईबीसी वाले जो है ना, जो जनरल कास्ट वाले थे, वो भी बोले कि भाई हम भी तो इकोनॉमिकल रूप से पिछड़े हैं, ठीक है, हमको भी कुछ हेल्प चाहिए, हम भी तो आर्थिक रूप से पिछड़े हैं। तो उस समय काफी विवाद होने लगा। तो उन्नीस सौ इक्यानवे में जो है ये नरसिम्हा राव की सरकार था, उन्होंने जो है आरक्षण की इस व्यवस्था को लागू किया, लेकिन काफी हद तक ये जो है लागू किया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसको रद्द भी कर दिया था, ठीक है। अब आगे समझाते हैं आपको, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। अब देखिए मंडल आयोग जो अपना रिपोर्ट दिया उसके अनुसार कहा था कि देखो भाई आ, भारत में जो है ओबीसी जो जातियां हैं वो काफ़ी ज़्यादा है, बावन परसेंट इनकी संख्या है, तो इनको सरकारी नौकरी में छूट जो है थोड़ा व्यवस्था करना चाहिए ज़्यादा संख्या में। तो 27% सीट जो है इनके लिए जो है रिजर्व कर दिया गया था, उसी समय से लागू हो गया था, ठीक है। लेकिन इसके लिए है जो है कोर्ट में फिर से पिटीशन भी दिया गया, आरोप भी लगाया गया। तो उन्नीस सौ बानवे में इंदिरा साहनी के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने 27% उस समय जज थे इंदिरा साहनी, और 27% आरक्षण को कहा कि सही है भाई, लेकिन 10% का जो ईडब्ल्यूएस का आरक्षण है जो कि ये नरसिम्हा राव की सरकार द्वारा लाया गया था, तो ये गलत है, इसको रद्द कर दिया गया। तो बाकी 27% का लगा दिया गया, अब बाकी को गलत ठहरा दिया गया, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट ने साथ में और भी कुछ कुछ बात बोला जो कि आपको जानने की जरूरत है। कहा कि देखो भाई आरक्षण अपने देश में तो रहेगा, लेकिन भारत की जितनी जनसंख्या है भारत की जितनी जनसंख्या है उस जनसंख्या के 50% से अधिक आरक्षण नहीं हो सकता है, ठीक है, ये बात सुप्रीम कोर्ट ने कहा। अब उस, उसी को हवाला देते हुए जो है अभी हाई कोर्ट ने उस बातों को रद्द कर दिया कि राज्य सरकार जो है 50% से ज़्यादा के आरक्षण मांग रहा था, जिसके वजह से इस को हवाला देते हुए जो है उस उसका जो मुद्दा है ये पैंसठ परसेंट आरक्षण करने वाला व्यवस्था, इसको सुप्रीम हाई कोर्ट ने रद्द कर दिया, ठीक है। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने साथ में ये भी कहा कि देखो भाई, आरक्षण जो है वो ठीक है, लेकिन ये आरक्षण सरकारी नौकरियों को लिए होना चाहिए, नियुक्तियों के लिए ठीक है, लेकिन प्रमोशन के लिए आप यदि आरक्षण लाते हैं तो ये व्यवस्था गलत है, ठीक है। तो प्रमोशन के लिए, क्योंकि पहले प्रमोशन के लिए भी आरक्षण, जैसे कि कोई पिछड़ा हुआ समुदाय किसी जॉब में बैठा हुआ है तो उसको जो है प्रमोशन लेना है तो उसमें भी आरक्षण उसको चाहिए, ठीक है। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नहीं भाई ये गलत बात है, इसको रद्द कर दिया। फिर उसके बाद उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस में एक सौ तीनवां संविधान संशोधन हुआ, तो जो नरसिम्हा राव की जो 10% आरक्षण व्यवस्था लाया गया था ईडब्ल्यूएस के लिए, उसको रद्द कर दिया था सुप्रीम कोर्ट ने, है ना, इंदिरा साहनी ने। लेकिन बाद में जो है 2019 में इसको लागू भी कर दिया गया था, इसके लिए बहुत सारा विवाद भी हुआ था और अंततः इसको जो है दो हज़ार उन्नीस में एक सौ तीनवां संविधान संशोधन द्वारा इसको लागू कर दिया गया था, ठीक है। तब से लेके अभी तक जो है 50% आरक्षण की व्यवस्था है, जिस राज्य को जितना चाहिए वो 50% कर सकता है। लेकिन बहुत सारे राज्य अभी ऐसे भी हैं जिनके पास आरक्षण 50% से ज़्यादा भी है, तो वो भी हम समझेंगे, ठीक है। और क्या सुप्रीम कोर्ट में Bihar जाएगा, Bihar सरकार जाएगी, तो क्या इसकी बातों को माना जाएगा, तो ये भी हम समझेंगे यहाँ पर। तो ये हो गया ऐतिहासिक घटना। अब यहाँ पर आप एक चीज और समझिए, आप ये समझ लीजिए कि इसका संवैधानिक प्रावधान क्या है, है ना, आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। देखो संविधान के भाग नंबर जो 16 है उसमें आरक्षण से जुड़े हुए बातों के बारे में बताया गया, आरक्षण से रिलेटेड चीजों पर कहा गया भाग नंबर 16 में, ठीक है। कहा गया कि अनुच्छेद नंबर जो 15(4 है वो राज्य के आरक्षण से संबंधित है, मतलब राज्य सरकार कैसे आरक्षण व्यवस्था लागू कर सकती है, सारा नियम कानून जो है वो अनुच्छेद 15(4 में कहा गया है, ठीक है। केंद्र सरकार के लिए आरक्षण से जुड़े हुए सभी बातें अनुच्छेद 16(4 में व्यवस्था किया गया है, ठीक है। अब देखिए सत्रहवें सत्रहवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पंचानवे के अनुसार सोलह चार ए में प्रमोशन से संबंधित प्रावधान किया गया था। कहा गया था कि भाई आ, जो आरक्षण की व्यवस्था होगी उसमें प्रमोशन से भी जुड़ा हुआ रहेगा, मतलब प्रमोशन में भी आरक्षण की व्यवस्था किया जाएगा था। वही हम आपको यहाँ पर बताएं कि इंदिरा साहनी मामले के द्वारा जो है इसको रद्द कर दिया गया था कि नहीं भाई आरक्षण जो है प्रमोशन से जुड़ा हुआ नहीं होना चाहिए, ठीक है, खत्म कर दिया गया। पच्चीसवां संविधान संशोधन किया गया, ठीक है, लाया गया था और ये स्टार्टिंग में पंचानवे में लाया गया था, लेकिन पचासवां संविधान संशोधन हुआ उसके अनुसार इसको रद्द कर दिया गया। तो सतहत्तर में लाया गया था प्रमोशन संबंधित आरक्षण, लेकिन पचासी में जाकर इसको रद्द कर दिया गया था, ठीक है। अब ध्यान दो, अगर चुनाव है या चुनाव में जो सीट का बंटवारा होगा वो भी कास्ट वाइज होगा, आरक्षण के अनुसार सीट मिलेगा, तो अनुच्छेद नंबर तीन सौ तीन, सॉरी तीन सौ तीस ये संसद को व्यवस्था देता है कि भाई आप जो है चुनाव में सीटों के प्रावधान आप आरक्षण के आधार पर कास्ट वाइज आप कर सकते हैं, ठीक है। अनुच्छेद 332 जो है ये राज्य से जुड़ा हुआ, ये भी चुनाव के सीटों के प्रावधान की व्यवस्था करता है और ये जो है सरकारी नियुक्तियों और शैक्षिक संस्थानों में नियुक्तियों से जुड़ा हुआ है, ठीक है, क्लियर है। उसी तरह से आगे देखिएगा, अनुच्छेद नंबर 243 डी ये पंचायतों से जुड़ा हुआ है, इसमें एस सी एस टी का जो है आरक्षण के अनुसार सीट का बंटवारा होगा, ये अनुच्छेद नंबर 243 डी में ये बात कहा गया है, समझ गए। तो ये आपका ये हो गया और इसके बारे में तो हम लोग पढ़ ही लिए। अब हम लोग देखते हैं कि क्या आरक्षण की आवश्यकता है कि नहीं, आरक्षण की आवश्यकता है कि नहीं, ठीक है। देखो भाई, आरक्षण की आवश्यकता है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बहुत इकोनॉमिकल रूप से पिछड़े हुए हैं और यदि वो इकोनॉमिकल रूप से पिछड़े हुए हैं और सरकार उनको ज़्यादा हेल्प नहीं कर पा रही है तो उनको आरक्षण की जरूरत है। दूसरी बात यह है कि उनके साथ भेदभाव नहीं हो किसी बड़े संस-, ऊंचे संस्थानों में या आप शैक्षिक, अ, आपका ये, अ, बड़े-बड़े पोस्टों पर यदि वो जा रहे हैं तो उनके साथ कोई भेदभाव ना हो, इससे छुटकारा पाने के लिए, मतलब हम कह सकते हैं जैसे कि मान लो कि कोई, अ, बड़ा पोस्ट है उसमें केवल आपका ऐसा हो कि पढ़ लिख के केवल आपका जनरल कैटेगरी ही जाएगा तो काफ़ी उसमें दिक्कत हो जाएगा। उसमें क्या है कि सभी समुदाय को लेकर भेजेंगे यदि हम, तो समाज में जो है ना कि छुआछूत या घृणा वाला जो आ, व्यवस्था है ये खत्म हो जाएगा। तो आरक्षण इसके लिए भी आवश्यकता है और जो इकोनॉमिकल रूप से कमजोर है उनको तो व्यवस्था देना ही पड़ेगा। तो ये एक बेहतर है हम कह सकते हैं आरक्षण, ठीक है। अब ध्यान दो, अब अगला पॉइंट एक और देख लेते हैं। सबसे पहले निष्कर्ष समझ लो, निष्कर्ष क्या होगा, इस घटना से क्या निष्कर्ष निकलेगा। तो देखो, आरक्षण की यदि हम बात करेंगे तो हाँ बिल्कुल सही जवाब है कि जो इकोनॉमिकल रूप से बच्चा पिछड़ा हुआ है या कोई समुदाय पिछड़ा हुआ है तो उनको जो है सरकारी नौकरियों में और शैक्षिक संस्थानों में जो है सपोर्ट मिलना चाहिए, ठीक है। अब ध्यान दो, दूसरा चीज है कि वो तो सपोर्ट वाली अलग बात है, लेकिन यदि हम अपने Bihar जैसे राज्य की बात करेंगे जो पूर्ण रूप से एक पिछड़ा हुआ राज्य है, शिक्षा के मामले में ले लीजिए आप, इकोनॉमी के मामले में ले लीजिए, सबके मामले में जो है एकदम पिछड़ा हुआ है, नेता लगभग इसको चौपट कर दिया इस राज्य को, ठीक है।
अगर आप यही आप दूसरे स्टेट को आप देखोगे तो वहां पर जो है आरक्षण तो है, साथ में जो है और भी सारे स्टूडेंट को शिक्षित करने के लिए, है ना, कंपनियां वहां पर लगाने के लिए, फैक्ट्रियां स्थापित करने के लिए कि हमारे स्टेट के बच्चा दूसरे स्टेट में ना जाओ, इन सब चीज़ के लिए भी व्यवस्था वहां पर काफ़ी अच्छे तरीके से किया जा रहा है, है ना। और सरकार, हमारी जो सरकार है Bihar सरकार, ये केवल और केवल जो है इसी पर जो है अपना चोट कर रही है कि भाई किसी भी हालत में इनको आरक्षण मिले। ऐसा नहीं, आरक्षण के अलावा और भी कुछ चीज़ों पर सोचना पड़ेगा, ठीक है, तो बेहतर होना चाहिए, सब ठीक है, क्लियर है। अब देखो कुछ यहाँ पर पॉइंट देख लो। अब देखो अभी तक कितने ऐसे स्टेट हैं जिनको 50% से ज़्यादा का आरक्षण मिला हुआ है। जैसे आप हरियाणा देखेंगे तो हरियाणा में 60% आरक्षण है, जबकि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार 50% से ज़्यादा का आरक्षण नहीं हो सकता और 60% है। Bihar भी अपना जो है 60% के दायरे में आ जाता है आपका, ठीक है। 65% करने जाया गया तो ये रिजेक्ट हो गया आपका, ठीक है। पचास परसेंट हुआ, दस परसेंट ई बी सी वाला काउंट करिएगा तो ये साठ परसेंट हो जाता है, फिफ्टी परसेंट ऐसे इसमें भी है, बाकी इसमें भी ई बी सी मिला के सिक्सटी परसेंट है। राजस्थान में चौंसठ परसेंट है। वही आप गुजरात में देखेंगे तो उनसठ परसेंट आरक्षण है, लेकिन गुजरात जो है आरक्षण के अलावा बहुत सारे बिजनेस इंडस्ट्री में भी काफ़ी डेवलप है ये, ठीक है। महाराष्ट्र की बात करेंगे तो बावन परसेंट, उसी तरह से केरल सिक्सटी परसेंट, उनहत्तर परसेंट, सबसे ज़्यादा तो छत्तीस परसेंट में बेरासी परसेंट आरक्षण है, है ना। तो उसी तरह से अपना Bihar सरकार भी मांग कर रही थी कि भाई हमारा भी आरक्षण जो है इतना होना चाहिए, लेकिन इसको असंवैधानिक करार दे दिया। अभी ये आ, सुप्रीम कोर्ट में जाएगी और उसके अनुसार से देखेंगे तो हम लोग देखते हैं कि क्या सुप्रीम कोर्ट में जाने के बाद आ, क्या Bihar को सपोर्ट मिल सकता है, है ना। क्या कभी ऐसा हुआ है? बिल्कुल हुआ है, ध्यान दीजिएगा। अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर आप एक न्यूज देखेंगे, है ना, काफी अच्छे तरीके से देखिएगा। उन तमिलनाडु में 1990 में जो है उन्नीस उनहत्तर परसेंट आरक्षण था। सुप्रीम कोर्ट के 50 परसेंट से ज़्यादा का आरक्षण वाले नियम को इसने उल्लंघन किया और 1990 में जो है इसका उनसठ परसेंट है ना, सॉरी उनहत्तर परसेंट इसका आरक्षण इसको मिला, ठीक है। इसलिए मिला था कि कोई भी व्यक्ति जो है इसके खिलाफ कोई पिटीशन नहीं दिया था, कोई भी जो है आरोप दायर नहीं किया था, इसलिए जो है चल रहा आपका उनहत्तर प्रतिशत, ठीक है। उत्तर पूरब के बहुत सारे राज्य हैं जहां पर 50 परसेंट से ज़्यादा का भी आरक्षण है, जैसे अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, यहाँ भी जो है 50 परसेंट से ज़्यादा का आरक्षण है, ठीक है। छत्तीसगढ़ में अठारह अंठावन परसेंट से ज़्यादा आरक्षण है, ठीक है। हाई कोर्ट ने इसको असंवैधानिक बताया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने भाई इसको मंजूरी दे दिया आपका, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि अभी तक मंजूरी नहीं दिया, मंजूरी मिल चुका है। जैसे यहाँ पर देखिए, अभी आपको यहाँ पर बताएं कि छत्तीसगढ़ में अट्ठावन परसेंट आरक्षण है और इन लोगों में आरक्षण इतना परसेंट ज़्यादा भी है, और हाई कोर्ट जो है इसको बोला है कि नहीं ये गलत है, असंवैधानिक है, फिर भी इसको जो है सुप्रीम कोर्ट मंजूरी दे दिया। तो Bihar सरकार वहाँ पर जाएगी, आगे देखते हैं कि क्या उसमें हो सकता है, ठीक है।
अभी तक देखिए आरक्षण रद्द भी किसका किसका हुआ है देखेंगे आप, तो महाराष्ट्र ने आरक्षण का कोटा अड़सठ परसेंट किया था, सुप्रीम कोर्ट ने इसे रद्द कर दिया था, ठीक है। उड़ीसा और राजस्थान सरकार को भी आरक्षण बढ़ाने की बात चल रहा था, लेकिन उसको ये घटना वापस लेना पड़ा था अंत में, ठीक है। तो इस तरह से कहीं कहीं आरक्षण को आदेश मिल भी गया, कहीं रद्द भी कर दिया गया था, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको आज का इस 20 मिनट के शो में इस टॉपिक को काफ़ी अच्छे तरीके से समझ में आया आया होगा। तो एक बार आप लोग वीडियो को शेयर अवश्य कर दीजिएगा, ठीक है। तो आज के लाइव सेशन हम यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में।